दोस्तों, इस video में मैं आपको बताने वाला हूं आप अपने Blog Post को सिर्फ दो या तीन घंटे के अंदर Google में Rank कैसे कर सकते हो। अब आप सोच रहे होंगे भाई क्यों झूठ बोल रहे हो, तो मैं आपको एक चीज यहाँ पे बता देता हूँ। मैंने दो तीन दिन पहले एक वीडियो डाली थी, उस वीडियो पे देखिए मेरे पास मेरे सब्सक्राइबर का एक कमेंट आया और उन्होंने मुझे बताया कि सर मैंने आपका जो वीडियो है वो फॉलो किया और मेरा जो Blog Post है तीन घंटे के अंदर अंदर Google में Rank करने लग गया।
शाबाश बेटा, बहुत बढ़िया।
बहुत सारे लोग मुझे इंस्टाग्राम पे भी मैसेज करते हैं, जिसमें से कुछ लोग बोलते हैं सर आपके ट्रिक को फॉलो करके मैं ब्लॉग से अर्निंग कर रहा हूं, मेरा ब्लॉग Rank भी कर रहा है। लेकिन बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जो बोलते हैं सर मैं वीडियोस देख रहा हूं लेकिन मेरे ब्लॉग पे ट्रैफिक नहीं आ रहा है। तो मैं उन लोगों को एक चीज बताना चाहता हूं, आप लोग वीडियो देखते हो लेकिन पूरा नहीं देखते हो, ढंग से नहीं देखते हो, क्योंकि जो चीज मैं इस चैनल पे बताता हूं वो हंड्रेड परसेंट जेन्युइन होती है और अगर आप उसको समझोगे पूरा वीडियो देखकर उसके बाद थोड़े टाइम तक इंप्लीमेंट करोगे तो आपको हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मिलेंगे, क्योंकि इस चैनल पे कोई भी फेक चीज मैं नहीं बताता हूं जिससे आपका टाइम वेस्ट हो।
मैं तो तेरे को हरामी समझता था, तू तो राम निकला रे, देव मानुस निकला रे।
ऐसे ही इस video में जो ट्रिक मैं आपको बताने वाला हूं, जो स्टेप्स मैं आपको बताने वाला हूं, अगर आप उन्हें दिल से फॉलो करोगे, समझ के फॉलो करोगे तो आपके ब्लॉग पे डेफिनेटली Google से ट्रैफिक आएगा। तो आपको करना क्या है, वीडियो को पूरा देखना है और ध्यान से फॉलो करना है। तो इस video में मैंने जैसा कि आपको बताया कि मैं आपको बताऊंगा कैसे आप अपनी किसी भी Blog Post को दो या तीन घंटे में Google में Rank करवा सकते हो। तो इसके लिए हमारा जो फर्स्ट स्टेप है, हमें समझना है कि Google में Rank करते कैसे हैं, Google में जो वेबसाइट शो होती हैं फर्स्ट पेज पर वो क्यों शो होती हैं। तो इसका हम छोटा सा एक कंसेप्ट समझ लेते हैं। अगर हमें समझ आ गया तो हम आसानी से अपने Blog Post को Google में Rank करवा पाएंगे। तो चलिए मैं आपको प्रैक्टिकली बताता हूं Google में जो Blog Post होती हैं वो Rank करने का सबसे बड़ा कारण क्या होता है। तो गाइज यहाँ पे हम एक एग्जाम्पल लेते हैं। मैंने यहाँ पे कीवर्ड लिखा सोलह सोमवार व्रत कथा आरती। हमने जैसे ही एंटर किया तो यहाँ पे हमारे सामने ये सर्च रिजल्ट खुल गया। तो आप यहाँ पे देखोगे पहले पेज पर वेबसाइट आ रही है, दूसरी, तीसरी, फोर्थ नंबर पे मेरी आ रही है। अब मैं आपको बताता हूँ ये हुआ कैसे, कैसे मैंने इस कीवर्ड पे Rank किया। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, पहले वाले जो वेबसाइट है मैंने इसको ओपन कर लिया। तो यहाँ पे हमें सबसे पहली चीज क्या देखनी है, देखिए Google पे कैसे Rank करते हैं ये हम समझने वाले हैं। तो आप देखना हमने सर्च क्या किया था, सोलह सोमवार व्रत कथा आरती, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सोलह सोमवार व्रत कथा आरती, इसका जो ये एक टाइटल है, सबसे पहले इसने इसमें कीवर्ड डाला हुआ है। देखिए हिंदी में भी लिखा हुआ है, इंग्लिश में भी लिखा हुआ है, सोलह सोमवार व्रत कथा, सोलह सोमवार व्रत कथा, इसने इसमें लिखा हुआ है। दूसरी चीज क्या होती है, दूसरी चीज होती है हमारा जो ये सर्च डिस्क्रिप्शन है, इसमें भी इसने डाला हुआ है। तीसरी चीज क्या होती है, वो होती है परमालिंक, ठीक है। परमालिंक में भी हमारा होना चाहिए। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं परमालिंक अगर हम इसका देखें, देखिए यहाँ पे सोलह सोमवार व्रत कथा, इसने ये जो मेन कीवर्ड है इसमें डाला हुआ है। इसके साथ साथ इसका पहले नंबर पे आने का रीजन क्या है, आप यहाँ पे देख सकते हैं इसने दो क्वेश्चन भी डाले हुए हैं। अगर हम इनका Blog Post खोलते हैं और नीचे आते हैं, और नीचे आने के बाद जैसा कि मैं आपको अपनी ज़्यादातर वीडियोस में बोलता हूँ, आपको एफ ए क्यू भी अपने उसमें डालना है। अब देखिए इन्होंने डाला है सोलह सोमवार व्रत में क्या खाना चाहिए, और क्यों रखना चाहिए, कितने व्रत होते हैं। इन्होंने काफ़ी सारे एफएक्यू क्वेश्चन यहाँ पे डाले हुए हैं, जिस वजह से इनका जो आर्टिकल है पहले पेज पे शो हो रहा है। अब आपने देख लिया कि पहले पेज पे शो क्यों होता है। अगर आप गुड क्वालिटी का आर्टिकल लिखोगे, सबसे पहली चीज़ होती है टाइटल, टाइटल में फोकस कीवर्ड डालना है और परमालिंक में फोकस कीवर्ड डालना है। उसके बाद देखिए फर्स्ट पैराग्राफ में फर्स्ट इन्होंने कीवर्ड डाला हुआ है, उसके बाद हेडिंग के अंदर कीवर्ड डाला हुआ है, ठीक है। उसके बाद दोबारा से हेडिंग में कीवर्ड यूज किया है। Then अगर हम नीचे करते हैं, नीचे आने के बाद देखिए इन्होंने काफ़ी अपना डिस्क्राइब किया। उसके बाद जो आरती थी वो भी इन्होंने यहाँ पे लिखी, यानी एक सब हेडिंग भी बनाया और उसके बाद फायदे बताए, उसके बाद एफएक्यू डाला, यानी अपने जो आर्टिकल था उसको लॉन्ग लिखा, इसलिए पहले नंबर पे आए। अब बात करते हैं दूसरे नंबर की। अब जो दूसरे नंबर पे वेबसाइट आ रही है, क्यों आ रही है? क्योंकि इन्होंने टाइटल में डाला और फर्स्ट पैराग्राफ में डाला, ठीक है। और इसके साथ साथ इन्होंने क्या किया, इसको अपना यहाँ पे टैक्स लगा दिए। ये चीज़ आपको दोस्तों कभी नहीं करनी है। लोग टैक्स लगाकर इसमें कीवर्ड स्टफिंग कर देते हैं, इस तरह का काम नहीं करना। और इन्होंने देखिए यहाँ पे काफ़ी लंबा आर्टिकल लिखा लेकिन एफएक्यू नहीं डाला। तो मेनली मैं इस चीज़ में आपको फर्स्ट स्टेप में क्या बताना चाहता था, जो आपका सबसे पहले Google में Rank करने के लिए तीन चीज़ें चाहिए होती हैं, आपका परमा लिंक, उसमें आपका फोकस कीवर्ड हो, टाइटल में फोकस कीवर्ड और सर्च डिस्क्रिप्शन में फोकस कीवर्ड होना चाहिए, तो आप Google में इजीली Rank कर सकते हो। बाकी इसके साथ साथ क्या चीज़ें जरूरी हैं वो मैं आपको आने वाले स्टेप्स में बताता हूँ। दोस्तों अब बात आती है दूसरे स्टेप की। अब हम जान चुके हैं पहले स्टेप में कि Google Rank कैसे करता है आर्टिकल्स को। अब हमने क्या जानना है, हमने अपने कॉम्पिटिटर्स को फाइंड करना है। अब ये इसका क्या मतलब है वो मैं आपको प्रैक्टिकली तो बताऊंगा ही, लेकिन अभी थोड़ा सा समझा देता हूं, तो प्लीज स्किप मत करना। देखिए जब भी हम किसी टॉपिक पे अपना Blog Post लिखना चाहते हैं तो हम ज्यादातर लोग सबसे पहले क्या करते हैं कि सोचा कि ये टॉपिक पे मुझे Blog Post लिखना है, कुछ नहीं किया, डायरेक्टली ब्लॉग पे गए, लिख दिया और पब्लिश कर दिया। लेकिन ये सबसे ज्यादा गलत तरीका होता है, क्योंकि आज के टाइम पे blogging में इतना कंपटीशन है, अगर आप डायरेक्टली Blog Post लिख दोगे, कोई कीवर्ड रिसर्च नहीं करोगे, कुछ नहीं करोगे, तो आप blogging में सक्सेसफुल नहीं हो सकते हो। तो चलिए मैं आपको एक छोटा सा एग्जाम्पल देता हूं कि कॉम्पिटिटर की जो रिसर्च होती है वो क्यों जरूरी होती है। सपोज आप कोई अपनी एक दुकान खोलना चाहते हो और आपने वहां पे कुछ भी मार्केट का जज नहीं किया, आपने एक दुकान खोल ली मिठाई की, जहां पे आप मिठाइयां सेल करते हो, लेकिन उस मार्केट में क्या था, पहले से कई मिठाई की शॉप्स थी जो आपसे पुरानी थी और आपसे ज्यादा अच्छी चल रही थी। आपने अपनी दुकान खोल ली, आपने ना रेट पता किया कि मेरे आसपास कौन-कौन मिठाइयां बेच रहा है, क्या-क्या उनके रेट हैं, आपने अपने काफी ज्यादा अच्छे रेट रख दिए, तो आपके पास ट्रैफिक नहीं आया, यानी आपके पास कस्टमर्स नहीं आए, क्योंकि आपने मार्केट का रिसर्च नहीं किया, आपने डायरेक्टली ऐसे ही अपना पैसा लगा दिया और बैठ गए। लेकिन ऐसे ही blogging में होता है, अगर आप अपने कॉम्पिटिटर्स को नहीं देखोगे जो आपके टॉपिक पे ऑलरेडी ब्लॉग लिख रहे हैं और Google में Rank कर रहे हैं, अगर आप उनको रिसर्च नहीं करोगे, डायरेक्टली ब्लॉग लिख दोगे तो आपको कभी भी ट्रैफिक नहीं मिलेगा। कॉम्पिटिटर रिसर्च करने का क्या फायदा होता है, चाहे मिठाई की दुकान हो, उसमें क्या होगा कि, कि आपने देख लिया कि किस मिठाई का कितना रेट है, क्या क्वालिटी दे रहे हैं, आपने खा के देखी, आप उससे बेस्ट क्वालिटी लेके आओ, प्राइस थोड़ा सा स्टार्टिंग में उनसे कम रख दो तो कस्टमर उनसे ज्यादा आपके पास आने लगेंगे। सेम चीज blogging में होती है। अगर हमें पता होगा हम जिस टॉपिक पे काम कर रहे हैं उससे रिलेटेड कौन-कौन से लोग पहले से Rank हैं, अगर आपको पता लग जाएगा और आप उनसे बेटर कंटेंट प्रोवाइड करोगे तो आपके पास उनसे ज्यादा ट्रैफिक आने लगेगा, आप उनकी जगह Rank करने लग जाओगे। तो चलिए मैं आपको बताता हूं कॉम्पिटिटर्स की रिसर्च कैसे करते हैं जो आपके टॉपिक से रिलेटेड पहले से अपने ब्लॉग को Google में Rank करवा रहे हैं। इससे बहुत मदद मिलेगी, सब कुछ मैं आपको प्रैक्टिकली बता देता हूं।
तो गाइज अब मैं आपको बताता हूँ आपको अपने कॉम्पिटिटर्स को फाइंड कैसे करना है। देखिए जब भी हम अपने ब्लॉग पे कोई पोस्ट लिखने की सोचते हैं तो हमारे मन में जस्ट एक टॉपिक होता है कि मैं इस टॉपिक पे पोस्ट लिखना चाहता हूँ। हमें ये नहीं पता होता कि क्या कीवर्ड है, क्या इस पे सर्चेज हैं, ठीक रहेगा नहीं रहेगा। हमारे मन में जस्ट एक टॉपिक होता है, तो हम उसी चीज़ को लेके चलते हैं कि एक टॉपिक की मदद से कैसे कॉम्पिटिटर्स को फाइंड कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने टॉपिक एक लिया है, ब्लॉग को Rank कैसे करें। तो मैं यहाँ पे सिंपली Google पे लिखता हूँ ब्लॉग को, ठीक है, और मुझे पूरा एग्जैक्ट कीवर्ड भी नहीं पता, नॉर्मल Google ने सजेस्ट कर दिया ब्लॉग को Rank कैसे करें, तो मैंने ये चीज़ डाल दी कि मैं इस पे Blog Post लिखना चाहता हूँ। जैसे ही हम एंटर करेंगे आपको क्या करना है, पहली जो पांच वेबसाइट हैं वो आपके पास आ जाएंगी, आपको उन्हें अपना कॉम्पिटिटर मान लेना है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे पांच वेबसाइट आ चुकी हैं, वन टू थ्री फोर और इसके बाद यहाँ पे आ चुकी है फाइव। हमें पांच वेबसाइट मिल चुकी है, यानी कि ये हमारे कॉम्पिटिटर्स हैं, इनको हमें बीट करना है। बीट करने का मतलब कि इनको हमें पीछे करके इनकी जगह अपने ब्लॉग को लेके आना है, यानी Google के पहले पेज पर हमें इन पांचों को हटा के अपने ब्लॉग को लेके आना है। तो हमें पांच कॉम्पिटिटर्स पता लग गए। आगे का प्रोसेस अब मैं आपको नेक्स्ट स्टेप में बताता हूँ। जस्ट कॉम्पिटिटर्स को फाइंड करना इतना आसान है, आपको जस्ट टॉपिक टाइप करना है और पहले पांच जो हमारी वेबसाइट यहाँ पे सर्च रिजल्ट में खुलेंगी वो हमारे कॉम्पिटिटर्स हो जाएंगे।
तो दोस्तों अब हमें अपने कॉम्पिटिटर्स पता लग चुके हैं, हमें ज़्यादा फाइंड नहीं करने, पाँच से सात कॉम्पिटिटर्स फाइंड करने हैं। अब हमें ये देखना है कि ये जो कॉम्पिटिटर्स हैं Google के पहले पेज पे आ रहे हैं तो इनका टारगेटेड कीवर्ड क्या है, हमने उस टारगेटेड कीवर्ड को यहाँ से फाइंड करना है। तो इसका सबसे बेस्ट एग्जाम्पल होता है जो हमने कॉम्पिटिटर्स लिए हैं, आपको इनके पोस्ट के टाइटल्स को देखना है और टाइटल में जरूर आपको टारगेटेड कीवर्ड मिलेगा, इनके ब्लॉग की हेडिंग्स में मिलेगा। ये भी मैं आपको स्टेप बाय स्टेप प्रैक्टिकल बता देता हूं कि अपने कॉम्पिटिटर्स के पेज से किस तरह से आप टारगेटेड कीवर्ड्स को निकाल सकते हो।
तो गाइज जब हमें कॉम्पिटिटर्स अपने मिल जाते हैं तो टारगेट कीवर्ड निकालना बहुत आसान हो जाता है। आपको जस्ट क्या करना है, पहले अपने कॉम्पिटिटर को देखना है और उसका देखिए टाइटल जो है वो क्या है, ब्लॉग को Rank कैसे करें, ठीक है। ये वाला जो है इसको आपको क्या करना है, कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद अगर आप मोबाइल से कर रहे हो तो आपके पास मोबाइल में नोट्स का ऑप्शन होता है, और अगर आप कंप्यूटर या लैपटॉप पे कर रहे हो तो आपको नोटपैड का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पे इसको कॉपी कर लेना है, ठीक है। जो भी हमने टाइटल अपने पहले कॉम्पिटिटर का कॉपी किया उसको यहाँ पे पेस्ट कर दिया।
एंटर कर दिया। उसके बाद दूसरे का देखेंगे कि दूसरे ने क्या दिया, 15 tips to rank on Google, ठीक है, इसने ये दिया, तो हम इसको कॉपी कर लेंगे। कॉपी करने के बाद जितना यहाँ पे दिख रहा है पेस्ट कर देंगे। अब यहाँ पे मैं आपको एक टिप देना चाहूँगा। देखिए आपको जो टाइटल देना है मैक्सिमम आप 50 या फिर 60 कैरेक्टर्स का दें कि मैक्सिमम 60 कैरेक्टर्स आपके टाइटल में होने चाहिए, क्योंकि उसके बाद का देखिए यहाँ पे शो नहीं हो रहा है। और ऊपर वाले का देख सकते हैं इसने टाइटल परफेक्ट दिया है, पूरा शो हो रहा है, इसीलिए पहले नंबर पे Rank कर रहा है। ऐसे ही हम तीसरे वाले का देखते हैं, यहाँ पे इन्होंने ये दिया तो हम इसको कॉपी कर लेते हैं। ऐसे ही हम क्या करेंगे, पांचों के टाइटल को कॉपी कर लेंगे और इसने भी देखिए 60 कैरेक्टर से ज़्यादा दिया तो पूरा शो नहीं कर रहा है। तो आपको ये गलती नहीं करनी है, आपको जो टाइटल देना है अपने Blog Post को वो कम से कम अंडर 60 कैरेक्टर्स देना है, अदरवाइज वो Google पे शो नहीं करेगा प्रॉपर। तो हम ये क्या करते हैं, यहाँ पे पांचों टाइटल को कॉपी कर लिया। अब यहाँ पे हम देखते हैं पांचों में कॉमन क्या है। यहाँ पे हमने देखा ब्लॉग को Rank कैसे करें, ये पहले नंबर पे आ रहा है, तो हम क्या करेंगे, अपना जो टाइटल लेंगे उसमें ये वाला कीवर्ड जरूर लेंगे और उसके बाद इस तरीके से हम लगा देंगे ये वाला सिंबल। इसके बाद हम दूसरा देखेंगे 15 tips to rank 1 on Google, हम इसको छोड़ देंगे। वेबसाइट ब्लॉग को फर्स्ट में कैसे लाएं, अपने ब्लॉग को Google में टॉप Rank कैसे करें, हम सबका पढ़ के देखेंगे क्या क्या टाइटल, और हम क्या करेंगे लास्ट में कंबाइन करके अपना एक अच्छा सा यहाँ पे टाइटल बनाएंगे जो अट्रैक्टिव हो। तो मुझे ये चीज़ अच्छी लगी, मैंने पांचों का कंबाइन करके एक अपना शॉर्ट सा टाइटल बना दिया। मैंने ये क्यों लिया, देखिए ब्लॉग को Rank कैसे करें, पहले नंबर पे ये वाला आर्टिकल आ रहा था तो मैंने इसका एक हाफ टाइटल ले लिया। दूसरे में मुझे क्या अच्छा लगा, जाने ब्लॉग को Google में Rank, ठीक है, आप इसके आगे इसको पूरा कर सकते हैं कैसे करें, ठीक है। तो इससे क्या होगा, ये एक अट्रैक्टिव सी लाइन है, लोग इसको देखेंगे। अगर आप ब्लॉगर हो, आपको कोई ऐसा आर्टिकल मिले जिसका टाइटल ये हो ब्लॉग को Rank कैसे करें और आगे लिखा हो जाने ब्लॉग को Google में Rank कैसे करें, तो आप भी पढ़ना चाहोगे। तो अपना टाइटल है अट्रैक्टिव देना चाहिए। तो मेन जो फोकस कीवर्ड होता है उसको फाइंड करने के लिए जो हमारा टाइटल होता है वो बहुत हेल्पफुल होता है। इसके अलावा दूसरी चीज़ क्या होती है फोकस कीवर्ड फाइंड करने के लिए, वो होता है परमालिंक। आप अपने कॉम्पिटिटर का परमालिंक देखें, देखिए ब्लॉग को Rank कैसे करें। इसके बाद तीसरी जगह कहाँ होती है फोकस कीवर्ड को फाइंड करने के लिए, वो होती है हेडिंग। ब्लॉग को Google के पहले पेज पर Rank कैसे करें, ठीक है, यानी रैंकिंग जो वर्ड है वो आ रहा है, तो आपको फोकस कीवर्ड, टाइटल, परमालिंक और ब्लॉग की हेडिंग से इजीली मिल जाएगा।
इसके बाद जो नेक्स्ट स्टेप है वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। देखिए आपने क्या किया, आपने कॉम्पिटिटर्स को भी देख लिया, आपने उनका टारगेटेड कीवर्ड्स भी निकाल लिया। अब जो नेक्स्ट काम आता है वो है हमारा सबसे ज़्यादा मेन काम। आपने क्या करना है, अपने पांच कॉम्पिटिटर्स को देख लिया, उनके आर्टिकल को अच्छे से पढ़ना है, उनके आर्टिकल को पढ़ो, उन्हें क्या क्या इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करवाई है, जिस टॉपिक से रिलेटेड आप Blog Post लिखना चाहते हो उनके आर्टिकल्स को पूरा पढ़ो। जब आप ये काम कर लेते हो तो आपको पता लग जाएगा पांचों ने क्या क्या चीज़ों को एक्सप्लेन किया है। कुछ ऐसे होंगे जिन्होंने एक्स्ट्रा एक्सप्लेन किया है, किसी ने थोड़ा कम किया। आपको क्या करना है, उन सभी का कॉम्बिनेशन करके अपनी Blog Post को लिखना है। अगर किसी ने किसी चीज़ को नहीं डाला लेकिन दूसरे ने डाला हुआ है, आपको वो चीज़ें भी ऐड करनी है। इससे क्या होगा, आपका जो Blog Post बनेगा, जो आपके कॉम्पिटिटर्स पहले पेज पे Rank कर रहे थे वो पांच कॉम्पिटिटर्स, अगर आप उनसे अच्छा आर्टिकल Google को लिख के दोगे तो डेफिनेटली आपका जो ब्लॉग है Google पे Rank करने लग जाएगा। अगर आप इन स्टेप्स को फॉलो करते हो तो मैं आपसे प्रॉमिस करता हूं आपका ब्लॉग Google में हंड्रेड परसेंट Rank करेगा और दो तीन घंटे में Blog Post Rank कर जाएगा अगर आप इन स्टेप्स को फॉलो करते हो। लेकिन अब मैं लेकिन क्यों बोल रहा हूं, आपको एक चीज बताता हूं, ये सारा डिपेंड करता है कीवर्ड रिसर्च पे। कई बार हम ऐसा कीवर्ड उठा लोगे आप जो थोड़ा कंपटीशन में हो तो शायद दो तीन घंटे में Rank ना कर पाओ, लेकिन अगर आप इस प्रोसेस को 45 डेज तक करते हो, इसी तरह से अपने कॉम्पिटिटर्स की रिसर्च करते हो, फोकस कीवर्ड निकालते हो और उसके बाद उनसे अच्छा आर्टिकल लिखते हो, 45 डेज तक कर लो, उसके बाद खुद देखना आपके ब्लॉग पे Google से कितना ट्रैफिक आ रहा है। क्योंकि Google से ट्रैफिक लाना कोई इतना आसान भी नहीं है, लेकिन इतना मुश्किल भी नहीं है अगर आप उस चीज को समझ लो। तो मैं, मैंने इस वीडियो में आपको सब कुछ समझा दिया कि कैसे इस प्रोसेस को करना है, अब फॉलो करना आपके ऊपर है। लेकिन एट the last आपको एक चीज मैं जरूर बोलना चाहूंगा, वीडियोस किसी की भी देखो सब अच्छी बनाते हैं, लेकिन मैं आपको सिर्फ एक बात बोलूंगा, अगर blogging स्टार्ट किया है तो blogging को छोड़ना मत, चाहे ट्रैफिक आए या ना आए, जिस काम में हाथ डाल लिया मेहनत करते रहना और पीछे मत हटना। blogging में सक्सेस जरूर मिलेगी, इतना पैसा मिलेगा blogging में कि आप खुद कहोगे यार जितनी मेहनत करी थी सारी सफल हो गई। इसलिए पीछे मत हटना, मेहनत करते रहना और सीखते रहना, blogging में सक्सेस जरूर मिलेगी। मिलता हूं एक ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपना ध्यान रखना, कमेंट कर देना और प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, क्योंकि बहुत मेहनत लगती है एक जेन्युइन वीडियो बनाने में। ध्यान रखें, बाय बाय।